नमस्कार किसान भाईव आप सभी के गवार फिर से सौगत है हमारी चैनल एलपटेल में आज हम बात करेंगे 9500E मॉडल जो आता है 50 HP केडिगरी में इसकी पूरी डिटेल लिंग है क्या इसके अंदर दिया गया है सबसे पहले कर लुक की बात करें तो सेम स्टैलिंग दी गया है जैसे 9500 आता है और इसके अंदर देखते हैं तो आपको 50 HP रेंज का जो लोगों एक्स्ट्रा दिखेगा उसी के साथ 9500 लिखा हुआ दिखेगा आगे लिखा हुआ दिखेगा मैसी फर्गुशन और उसके नीचे लिखा हुआ है प्लैनेटरी प्लस वहिए आप देखेंगे तो छोटे आक्षरों में लिखा हुआ है हाई लिफ्ट जिसके साइड से आपको फिंगर टच बोनट उठाने के लिए एक सिस्टम दिया गया है और उसके आगे आप देखेंगे तो SJ Engines लिखा हुआ है वहिए अगर हम दूसरे साइड का व्यू करें तो ये भी सेम स्टाइलिंग में लिखा हुआ है जिसे उधर साइड लिखा हुआ है और इसके अंदर कोई बिसेस चेंज आपको नहीं दिखेगा दूसरे साइड में कि कोई अलग से कोई ब्रैंडिंग दी गई हो वहिए अगर आप मट गार्ड भी देखेंगे तो सेम स्टाइलिंग में दिये गए है सबसे पहले हम सुरुआत करते हैं इसके एच्जिस्टेवल फ्रेंट एकसल से मतलब आप इसको एगज़स्ट कर सकते है अपने हिसाब से उसी के साथ आप देख सकते हैं सामने जो इसका दिये गया है भरी भर कब इंजन लगाय गया है अब अगर हम इसके इंजिन की डिटेल ले तो इस फ्रेंट में आप देखेंगे हैं पर आइल वार टाइप का एर किलिनर दिये गया है जो कि काफी अच्छा परफॉर्म करता है हमारे टेक्टरों के अंदर उसी के साइट से आपको रेडियेटर विद ओवर फ्लो रिजर्व वार दिये गया है मतलब रिजर्व की टंकी लगाई गई है जिससे कि आपको बार बार कूलिन डालना नहीं पड़ेगा अब अगर हम इसके इंजिन की बात करें तो सबसे ज़्यादा सांदार इंजिन यही है जो कि SJ327 नाम से आता है और यह F3.5 कर दिये गया है मतलब जो इंजिन है उसके अंदर इंप्रूब्मेंट काफी ज़्यादा बड़ा लाया गया है और यह 50 HP का प्योर इंजिन कर दिय गया है Simpson Company की तरफ से और इसके जो पावर है वो काफी ज़्यादा है तीन सिलिंडर के साथ आता है वहीं अगर हम इसकी CC की बात करेती है यह 2700 CC का आता है और यह नौन टर्वो नौन EGR वाला इंजिन दिया गया है जो की काफी अच्छा इंजिन है टिक्टरों में इसकी जो परफॉर्मेंस है पहले से ही काफी ज़्यादा सांधार आती रही है और काफी ज़्यादा पसंदिदा है हमारे किसानों का वहीं अगर आप नीचे देखेंगे तो इसके अंदर दो पॉंप दिये गया है जिसमें से एक पॉंप आपको स्टेरिंग के लिए दी गया है और द इश्टल दिये गया है जिससे कि आपको टिपिंग ट्रॉली हैडरोलिक आउक्जलरी वाल जो भी चीजे चलानी हो वो इससे ऑपरेट होगी जो कि काफी यूनीक किर दिये गया है इस ट्रैक्टर के अंदर जो मुझे काफी अच्छा लगा वहीं अगर आप इसका पावर स् साथ बताऊंगा कैसे मिलता है वहीं अगर आप नीचे देखेंगे तो इसके अंदर दो बड़े बड़े फिल्टर आपको दिखेंगे जिसमें से एक हैड्रोलिक का फिल्टर दिये गया है और दूसरा आपको पावर स्टेरिंग के अंदर ओयल जो जाता है उसे फ्लो करने क खिली दिया गया है अब अगर हम दूसरे साइड देखेंगे तो यहां पर आपको रिजर्व की टंके दिख जाएगी जो कि अलग से लगए गई है काफी अच्छी बात होती है इस से टेक्टर में मेंटेनेंस कम पड़ जाता है वहीं आपको दो डिजर्ड फिल्टर भी दि इसके ब्रेक दिये गए है अब अगर हम इस टेक्टर के उपर वेट कर देखे तो आपको काफी ज़्यादा सांदार फील होगा क्योंकि इसके अंदर इंस्टुमेंट क्लेस्टर काफी अच्छा कर दिये गया है इसके अंदर आपको लगबग सभी चीजे एक ही इंस्टुम दिए गया वहीं अगर आप सस्पेंड़ेड पेडल को प्रेस करते हैं तो यह काफी असानी से लग जाते हैं मतलब ड्राइवर को काफी ज़्यादा कंफ़र्ट इसके अंदर मिलता है उसी के साथ अब अगर हम बात करते हैं इस टेक्टर की और डीटेल के सांद इसके गेर इद्वाक्स की, कम्पनी की है. इसके अंदर a confidence gearbox दिया गया है, जो की बईलनाए लाया गया है, जो स्मार्ट सीरीस के अंदर आता ए हुए उसी style का यह gearbox है, जो गेरवक्स है की बने कीनी बनकुल नया लाया है, मैसी ने ताकि ट्रिक्टर को काफी जदा comfort और इसमें दोनों साइड आपको गियर्स मिलते हैं पूराना गियर वॉक्स था उसमें एक साइड में आपको इक बड़ा घेर मिलता था और एक छोटा गियर मिलता था विजित अगर हम इसके hydraulic देखे तो यह ADDC टाइप कियाती है जो कि काफी अच्छी working में होती है जिसकी detail भी है आपको पूरी बताऊंगा मैसी जो है अपने खुद की hydraulic बनाता है जो काफी अच्छी बात होती है उसी के side से यह आप जो gear देखेंगे यह auxiliary bulb को operate करने के लिए है जिससे आप multi plow, mb plow असानी से चला सकते है वहीं अगर आप नीचे देखेंगे तो यहाँ पे आपको एक gear मिलेगा जिससे कि आप multi speed PTO 540 PTO, reverse PTO बहुत सारे option के साथ आप चला सकते है जो कि काफी अच्छी बात है और इसमें एक और gear दी गया है जिससे कि आप neutral कर सकते है मतलब अलग-अलग speed में आप PTO को चला सकते हैं जिसे quadra PTO कहते हैं वहीं अगर हम back end का view करें तो यहाँ पे आपको 3 points sensing वाली lift मिलती है मतलब 3 अलग-अलग point मिलेंगे जिस पे आप अपनी हिसाब से मिटी के हिसाब से sense करवा सकते हैं जो कि काफी अच्छी बात होती है यह अलग-अलग मिटी के हिसाब से सरचना पर depend करती कि आपको कैसे चलाना होता है वहीं आप देखेंगे तो back end काफी ज़्यादा भारी भर कम दिये गया है तो एक की PTO HP दी गई है जो की काफी ज़्यादा होती है कि 50 HP के टेगरी टेक्टर के लिए वहीं अगर हम देखें तो इसकी जो high day ground position है जो वो काफी ज़्यादा कर दी गई है उसी के साथ में अगर हम बात करें इसकी lifting capacity के बारे में तो ये 2050 केजी के इसकी lift दी गई है जो की काफी है भी है तो यही सब कुछ है मेसी फर्गुशन के 9500 planetary press के बारे में जो की 50 HP में लाया गया है बहुततर 50 के अंदर कुछ कमिया दिख रही थी company को जो की किसानों ने demand करी इसलिए 9550 HP के टिगरी में लाया गया हर किसानों को काफी ज़्यदा पसंदा रहा है तो आप भी मुझे जरूर बताएं कि ये टेक्टर कैसा है